हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr.Richa, गायनेकोलॉजिस्ट Jaipur से। आज हम बात करेंगे PID, pelvic inflammatory disease. कई बार आपने देखा होगा कि सोनोग्राफी रिपोर्ट में लिखा होता है PID, तो आप परेशान हो जाते हैं कि क्या डिजीज़ है, ये कैसे हो गई। तो आज मैं इसी के बारे में बात करूंगी। PID अगर आपकी सोनोग्राफी में आया है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें, क्लिनिकल एग्जामिनेशन करवाएं और कुछ टेस्ट कराएं जिससे ये कंफर्म हो पाएगा कि आपको सही में PelvicInflammatoryDisease PID है कि नहीं है। क्या होता है ये इन्फेक्शन? ये इन्फेक्शन होता है आपको अनप्रोटेक्टेड सेक्स से, रिलेशनशिप से, अगर आप उसमें बैरियर मेथड यूज़ नहीं करते। ये इन्फेक्शन आपके वेजाइना, सर्विक्स और यूट्रस में जाके ट्यूब्स में हो जाता है। क्योंकि ये एक तरह का इन्फेक्शन है तो इसमें क्या लक्षण होते हैं? इन्फेक्शन के कारण आपको फीवर हो सकता है, उल्टी हो सकती है, वीकनेस आ सकती है, excess white discharge, foul smell discharge, itching, burning, relationship के टाइम में बहुत ज़्यादा पेन होना, लोअर एब्डोमिनल पेन होना, ये सब कुछ एक्यूट सिम्टम्स हैं कि जैसे ही आपको इन्फेक्शन होगा ये सारे सिम्टम्स होंगे। अगर आप इसी समय डॉक्टर से मिलते हैं और अपना सही समय में इलाज करा लेते हैं तो इसके कॉम्प्लिकेशन होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। लेकिन अगर आप इनिशियल स्टेज को इग्नोर करते हैं और ये इन्फेक्शन अगर क्रॉनिक स्टेज में चला जाता है तो बाद में PID के कारण आपको Infertility, बच्चा नहीं लगने की भी समस्या हो सकती है, इरेगुलर ब्लीडिंग हो सकती है और हमेशा ही lower abdominal pain, lower abdominal pain आपको रह सकता है। इसलिए जब भी इसका डायग्नोसिस हो तुरंत डॉक्टर से मिलें और अपना इलाज कराएं। कैसे कंफर्म करते हैं इसको? जैसा कि पहला तो sonography, clinical examination, vaginal swab test, जिसमें बच्चेदानी के माउथ में जो इन्फेक्शन है उसको जांच के लिए भेजा जाता है और कंफर्म किया जाता है। रेयर केसेस में हम लेप्रोस्कोपी से भी कंफर्म कर सकते हैं कि ट्यूब किस स्टेज में है, उसको इन्फेक्शन हुआ है कि नहीं हुआ है। कैसे बचा जा सकता है? बचने का तरीका यही है कि बैरियर मेथड यूज़ करें रिलेशनशिप के टाइम में, इससे इन्फेक्शन होने के चांसेस आपके कम हो जाएंगे। कुछ जो अदर कारण है जिसके कारण PID का रिस्क बढ़ जाता है वो है अगर कॉपर टी यूज़ किया है, मल्टीपल अबॉर्शंस हुए हैं, मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स हैं और रिपीटेड एक्टॉपिक प्रेगनेंसीज हुई हैं, तो ये आपको इन्फेक्शन के लिए ज़्यादा प्रोन करती है और इन केसेस में आपको PID होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो ये आज का टॉपिक था PID. मैं आशा करती हूँ आपको अच्छा लगा हो। Thank you very much.